ब्लट प्रेशर, हाई कॉलेस्ट्रोल, डाइबिटीज, हाट अटेक जैसे खातक रोगों से दूर रहने के लिए कैसा आहार लेना चाहिए? हाट अटेक, डाइबिटीज और ब्लट प्रेशर जैसे खातकी रोग, अपने आहार की खराब आदतों के कारण, छोटी सी उमर में भी शरीर के अंदर घर करने लगे हैं। जो बिमारी 60 वर्स के बाद हो रही थी, वो अभी अपने आहार के विचित्र आदतों की वज़े से 35 से 40 वर्स की आयू में शरीर के उपर हमला कर देती है। यह परिस्तिती के लिए बहुत सारे कारण है। आहार, अनिंद्रा, मानसिक, बेचेनी, सोने और उठने की आदत, परियावरण, इन सब में से सबसे ज़्यादा महत्व का कारण। आहार है, ब्लड प्रेशर, डाइबिटीज, हाई कॉलेस्ट्रोल और हाट अटेक एक दूसरे के साथ मिले हुए रोग है। और यह आजकल 35 और 40 की उम्र के 5 में से 3 लोगों में पाया जाता है। कोई भी रोग हुआ हो या न हुआ हो, उसका बड़ा आधार खाने पिने की आदतों की वज़े से है। है, इसलिए यह रोगों से दूर रहने के लिए क्या खाना चाहिए वो आज हम जानेंगे। केला यानि बनाना, सोल्यूबल फाइबर बहुत ज्यादा प्रमान में केले में होने से केला भुख मिटाता है। उसमें रहने वाला श्टार्च जो सरीर के अंदर कार्बोहाइडेट को जमा नहीं होने देता। उसमें जब पोटेश्यम है वहाँ मसल्स बनाता है और फेट को जला देता है। एक या दो केले रोज खाने चाहिए। रोज दो मोसम भी खाने से वजन कम होता है और रोगों से दूर रहते है। अनार के अंदर एंटी ओक्सिडेंट होता है जो बीन ज़रूरी टॉक्सिंस को सरीर में से दूर कर देता है। उसमें पोली फिनोक्स है जो मेटाबोलिजम को सुधारता है अच्छा करता है। नास्ते में एक अलग-अलग दाने खाने से या किसी के अंदर मिला के खाने से आप हमेशा स्वस्थ बने रहोगे। पेर पेर जिसमें हेल्थी एसिड होता है। एक पेर के अंदर साधारन तह बीस ग्राम हेल्थी एसिड होता है। जो बॉलिजम, मोटा बॉलिजम को बढ़ाता है। और यह सारे रोगों से दूर रखने के हार्मोन इसमें उत्पन होते हैं। और रोगों से दूर रखता है। ट्राइफूट किसमीज, काजू, पिस्ता, बादाम, अक्रोट वगेरे में मिनरल और विटामिन्स पाये जाते हैं। जो शरीर के अंदर सेल्स की शक्ती बढ़ाता है। ट्राइफूट इम्यून सिस्टम को सुधारता है। और वाइरस से बचाता है। नारियल, नारियल का कोप्रा, इसमें MCFA है, जो शरीर के अंदर मेटाबोलिजम को सुधारता है। कोकोनेट खाने से पेट हमेशा भरा हुआ लगता है। थाइरोड ग्रंथियों को ग्रंथियों में खोप्रा बहुत ही फाइदाकारत होता है। टमाटो, टमाटो के अंदर विटामिन C और हाइकोफें है। उसमें का एमिनो एसीट अगेरे काडियो वास्कोलर के रोगों में फाइदाकारत होता है। पाचन क्रिया में भी मददकार होता है। पालक वजन कम होता है तो यह रोगों से डरने की जरुरत नहीं। पालक वजन को घटाता है, कम करता है। इसमें केल्शम, आइरन, मैगनेशम, फोस्फेरस, विटामिन A, B6, C और K है। और हड़ियों के लिए यहां फाइदे मंद है। लीमगू लीवर के डिटाक्सिफायर है। लीमगू मतलब लीवर को स्वस्थ रखने वाला एक फल है। वह है लीमगू। अगर लीवर स्वस्थ है तो आपका मेटाबोलिजम अच्छा रहेगा। और अपना फेट जला देगा। फेट से बचना है तो हर रोज सबेरे एक लिमगू। का रस पानी में डाल के उसमें मद मिला के रोज एक गलास पीने से आपका लीवर स्वस्थ रहेगा। जवारी। इसमें दूसरे अनाज की तुलना में ज्यादा फाइबर होता है। जो पाचन क्रिया को तंदुरूस्त रखता है। इसमें एंटी ओक्सिडेंट होने से रादय रोग का जोकम घट जाता है। कम हो जाता है। और ब्लड प्रेशर पॉलेश्ट्रोल को अंकूश में रखता है। मूमफली मतलब कच्ची मूमफली। कच्ची मूमफली खाने से खारी और सेकी हुई। मूमफली से कहीं ज्यादा फाइबर कच्ची मूमफली में होता है। यह भुख बढ़ाती है और वजन कम करती है। इसके परिणाम हदय रोग नहीं होता। खल्यादा ज़खता है। करता है। मूमफली खाइबर करते है और वजन करते हैं झाल, झाल, झाल.